तो hello students, welcome to IFS। तो स्टूडेंट, जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हो, मैं आज आपको बताने वाला हूं एक बहुत ही फैसिनेटिंग टॉपिक के बारे में, जिसको हम जानते हैं super blue blood moon के नाम से। तो ये तीन अलग अलग तरीके के मून है। super moon अलग होता है, blue moon अलग होता है, blood moon अलग होता है। तो इन तीनों को जब एक साथ जोड़ देते हैं तब आपका बनता है super blue blood moon. आइए समझते हैं इसके बारे में एक एक करके। सबसे पहले super moon क्या होता है। देखिए, super moon कुछ नहीं, एक फुल मून ही है, लेकिन ये नॉर्मल तरीके का फुल मून नहीं है जो आप हर महीने में पूर्णिमा वाली रात को देखते हैं, वो ऐसा मून नहीं है। फुल मून तो है, पर वो वाला फुल मून नहीं है जो पूर्णिमा की रात को आपको दिखाई देता है। जो जनरली आप हर मंथ देखते हो पूर्णिमा वाली रात में, वो ये वाला मून होता है जब आपका मून अर्थ से दूर वाली पोजीशन पर होता है। दूर वाली पोजीशन का मतलब देखिए, मून अर्थ के ऑर्बिट में चक्कर लगा रहा है, मून अर्थ के अराउंड घूम रहा है, राइट। अब उसका एक पेरिलियन पोजीशन है और एक एपिलियन पोजीशन है। एपिलियन पोजीशन मतलब दूर की पोजीशन, पेरिलियन मतलब पोजीशन मतलब पास वाली पोजीशन। तो जनरली जब आप मून को देखते हो तो वो बहुत बड़ा नहीं दिखेगा आपको, नॉर्मल दिखेगा, लेकिन फुल मून होगा। तो वो मून ये वाला होता है जब आपको एपोजी पर होता है आपका मून। एपोजी मतलब अर्थ से दूर वाली पोजीशन पर होता है। लेकिन जो super moon होता है, super moon में जो मून होता है वो अर्थ की पेरीहीलियन पोजीशन पर होता है, फुल मून भी होता है। यहां पर भी फुल मून है, यहां पर भी फुल मून है, लेकिन फर्क क्या है, जब अर्थ से दूर दूर की पोजीशन पर होगा तब छोटा दिखेगा, लेकिन जब अर्थ के पास वाली पोजीशन पर होगा, पेरिहिलियन पोजीशन पर होगा, तब बड़ा दिखेगा। और जनरली ये 14% बिगर होता है इससे और 30% ब्राइटर होता है। ये तो आपको हर महीना पूर्णिमा वाली रात को दिखेगा, बट super moon आपको साल में कुछ ही टाइम्स दिखेगा। Only a few times you will observe a super moon, लेकिन हर महीने आपको ये जरूर दिखता है। तो इनमें दोनों में डिफरेंस समझ में आया सभी को? ये भी फुल मून है, ये भी फुल मून है, पर ये छोटा है, ये कम ब्राइटर है, ये ज्यादा ब्राइटर है और 14% बिगर है। क्यों? क्योंकि यहां पर ये जो मून आपको दिखेगा तब जब अर्थ के पेरिहिलियन पोजीशन पर होगा मून, पास पोजीशन में होगा, बिल्कुल पास में होगा अर्थ के, लेकिन यहां पर दूर में होगा। तो super moon का आपको कंसेप्ट समझ में आया। अब हम बढ़ते हैं आगे। Then हमारे पास देखो ये super moon आपको ऐसे दिखेगा, आप देख सकते हो एक हिस्सा मैंने यहां पर दिखाया आपको मून का, ये छोटा है, ये जनरली थोड़ा बड़ा है। अब ये ज्यादा बड़ा नहीं है, 14% बिगर है, ज्यादा बड़ा नहीं है। तो जनरली आपको इसको आप कभी कभार ऑब्जर्व कर भी सकते हो और कभी कभार नहीं भी कर सकते हो। तो मोस्टली अखबारों वगैरह में, न्यूज़पेपर आर्टिकल्स वगैरह में आता है, तब आपको पता चल जाता है कि हाँ हमें super moon अब दिखेगा। जिस भी दिन दिखेगा वो अखबार में आ जाता है, न्यूज़पेपर में आ जाता है। Then अब हम समझते हैं कि blue moon क्या होता है। उसके बाद फिर मैं blood moon बताऊंगा जो मेरी स्क्रीन पर है। blue moon क्या होता है, देखिए, अगर आपको फुल मून महीने में दो बार दिखता है तो जब दूसरी बार दिखता है तो उसको बोलते हैं blue moon. अब यहां पर मिसकंसेप्शन है, लोग बाग समझते हैं कि blue moon मतलब नीला चांद, ब्लू कलर का मून, ऐसा नहीं है। blue moon का मतलब होता है अगर एक महीने में दूसरी बार फुल फुल मून आपको दिखाई दे।
तो उसको बोलते हैं blue moon. अब एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है, लूनर साइकिल होती है आपकी 29.5 डेज की, तो मैं ऐसा बोल सकता हूं blue moon कभी भी आपको फरवरी में तो दिख ही नहीं सकता, क्योंकि फरवरी में डेज कितने होते हैं, 28 और 29। तो 29.5 की साइकिल होती है लूनर साइकिल, तो फरवरी मंथ में आपको कभी भी blue moon देखने के लिए नहीं मिलेगा। ओके, सो blue moon का कंसेप्ट समझ में आया। महीने में जब दूसरी बार फुल मून दिखे तो उसको कहते हैं blue moon. super moon बड़ा चांद, जब अर्थ की पहली हीलियन पोजीशन पर हो चांद, और blue moon जब महीने में दूसरी बार फुल मून दिखे। तो super moon और blue moon पता लग गया। अब blood moon समझते हैं। अब आप मेरी स्क्रीन पर देखो, ये आपको कुछ रेडिश कलर का मून दिख रहा है। ऐसा कब दिखता है? जनरली आप देखते होंगे, मैंने भी एक दो बार देखा है, आपने भी जरूर ऑब्जर्व करा होगा। आप कहते हैं कि चांद आज थोड़ा लाल कलर पर दिख रहा है, रेडिश कलर का दिख रहा है। ऐसा क्यों होता है समझिए। जिस दिन लूनर एक्लिप्स होता है ना, उस दिन अर्थ की शैडो पड़ती है चांद पर, उस दिन अर्थ की शैडो पड़ती है चांद पर। अब होता क्या है, सनलाइट जो आ रही है वो अर्थ के एटमॉस्फेयर से पास होएगी, क्योंकि सन, अर्थ और मून तीनों लाइन में आ जाते हैं लूनर एक्लिप्स वाले दिन। तो होगा क्या, जब सनलाइट अर्थ से पास होगी तो अर्थ के एटमॉस्फेयर से स्कैटरिंग हो जाएगी और ब्लू कंपोनेंट जो होंगे आपके सन की लाइट में वो स्कैटर हो जाएंगे। तो बचेगा कौन सा कंपोनेंट? सिर्फ रेड कंपोनेंट। और वो रेड कंपोनेंट जब मून पर गिरता है तब आपको इस तरीके का ये रेड रेडिश कलर पर थोड़ा मून दिखता है, तो इसको बोलते हैं blood moon. तो अब आप समझे, super moon, blood moon और blue moon जब तीनों कंबाइन हो जाएं तब ये दिखता है। मतलब वो चांद जो अर्थ की पेरिहेलियन पोजीशन पर फुल मून बनाए, राइट, उसके बाद वो महीने में दूसरी बार आया हो फुल मून, ऐसा फुल मून दूसरी बार आया हो, और तीसरी बात वो blood moon भी हो। तो जब ये तीनों संयोग एक साथ बैठते हैं तब हम बोलते हैं कि super blue blood moon है। अब कब दिखा था आपको super blue blood moon, मैं आपको बताता हूं। Super blue blood moon आपको दिखा था थर्टी फर्स्ट जनवरी 2018 में। मतलब ये एक डेट ऐसी थी जिसमें आप super moon, blue moon, blood moon तीनों को एक साथ ही ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो संयोग ऐसा था कि उस दिन super moon भी था, blue moon भी था और blood moon भी था। साल आ, महीने का दूसरी बार फुल मून भी था, बड़ा चांद भी था और blood moon भी था, रेडिश कलर पर भी दिख रहा था। तो ये डेट थी जिस दिन आपको super blue blood moon दिखा था। नेक्स्ट कब दिखेगा? नेक्स्ट आपको दिखेगा थर्टी फर्स्ट जनवरी दो हजार टू थाउजेंड थर्टी सेवन में दिखेगा। तो अब आपको वेट करना पड़ेगा super blue blood moon देखने के लिए, अगर आपने ये डेट मिस करी है तो। ओके, सो अच्छा लगा हो कंसेप्ट तो अपने दोस्तों में शेयर करिएगा। बिल्कुल मैंने आपको यहाँ पर कुछ समझाने की कोशिश करी है कि जो जनरल मिसकंसेप्शंस होते हैं blue moon, super moon और blood moon के, उसको एक्सप्लेन करा है। Then मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि हमारे बुक्स पर ऑफर चल रहा है IFAS में, फ्री डिलीवरी है ऑल ओवर द इंडिया। 25% ऑफ मिल रहा है आपको इंडिविजुअल बुक्स पर, आपको प्रोमो कोड यूज करना है बुक 25। फ्लैट 30% ऑफ मिल रहा है आपको कॉम्बो बुक सेट पर, अगर आप कॉम्बोज लेते हैं बुक का, जिसमें आपको बुक 30 यूज करना है प्रोमो कोड, और फुल सेट पर आपको 50% ऑफ मिल रहा है जिसमें आपको बुक 50 यूज करना है। ओके, तो आप हमारी बुक्स अवेल कर सकते हैं for your preparation. Thank you, happy learning, good bye.